जूते कितने के हैं? साहब, आठ सौ पचास रुपये के हैं। दुकानदार से भाव सुनकर मोहन बाबू ने अपने बेटे को धीरे से समझाया, रोहित, मैं तुमको दूसरी दुकान लिए चलता हूँ, ये जूते बहुत महंगे हैं। दोनों उस दुकान से बाहर निकलने लगे। अरविंद के पिताजी और मेरे पिताजी एक ही पद पर हैं, लेकिन दोनों में कितना अंतर है। उसके पिताजी उसकी हर मांग को पूरी करते हैं, उसकी हर चीज़ कितनी अच्छी होती है और मेरे पिताजी को खरीदते समय कितना सोचते हैं। अपने मनपसंद जूतों को न खरीद पाने के कारण रोहित मन ही मन झल्ला रहा था और अपने पिताजी की कंजूसी पर उसे क्रोध भी आ रहा था। मैं जो कपड़े पहनता हूँ उससे अच्छे तुम्हें पहनाता हूँ। तुम तसल्ली रखो, मैं तुम्हें अच्छे जूते दिलवाऊँगा। बेटा, ईमानदारी के पैसों को फिजूल में खर्च करने की मैं हिम्मत नहीं जुटा पाता हूँ। तुम बड़े होकर समझोगे कि ईमानदारी और बेईमानी के धन में क्या फ़र्क होता है। अपनी बात पूरी कर पिताजी ने रोहित के सिर पर हाथ रख दिया। रोहित चाहकर भी निगाहें ऊपर नहीं कर पा रहा था। पिताजी की बात सुनकर रोहित को अपनी सोच पर पछतावा हो रहा था। शायद इसलिए उसके मन में अपने और अरविंद के पिताजी अब उनके लिए बुराई और अपने पिताजी श्रद्धा के पात्र बन गए थे। दोस्तों, हमें हमेशा सच्चाई और ईमानदारी के रास्ते पर चलना चाहिए।